नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों, आज आप सभी के साथ ऐसे स्टॉक के बारे में बात करूंगा जो बोनस अनाउंस करता हुआ दिखा था हमें पिछले कुछ दिनों पहले, लेकिन अभी उसकी रिकॉर्ड डेट आ चुकी है, यानी कि आपको कब खरीदना है ताकि आप एलिजिबल हो जाएं बोनस के लिए। तो इसी के बारे में आज की इस वीडियो में आप सभी के साथ बात करने वाला हूं। अभी पिछले दो तीन दिनों में हम लोगों ने कंटिन्यू दो तीन स्टॉक्स ऐसे देखे जहां पे बोनस अनाउंस हुआ है कंपनी का, एंड कंपनी ने जो रिकॉर्ड डेट फिक्स करी है वो मैं आपको बता दूं, सेवन्थ ऑफ सितंबर की रिकॉर्ड डेट फिक्स करी है कंपनी ने। यानी कि अगर आप सिक्स्थ जुलाई, सिक्स्थ सितंबर से पहले खरीदते हैं, यानी आज से लेकर फिफ्थ सितंबर तक आप कभी भी खरीदते हैं तो आप बोनस के लिए एलिजिबल हैं। सबसे पहले तो आपको ये जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है बोनस कंपनी देती क्यों है। एक तो कहीं ना कहीं इससे ये पता चलता है कंपनी एक अच्छी कंपनी है, मैनेजमेंट अच्छा है जो कि रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए काम करता है। एंड इस तरीके के कॉर्पोरेट एक्शन जो है अपने इन्वेस्टर्स को काफ़ी मोटिवेट करते हैं स्टॉक के प्रति कि हाँ यार हमें ये खरीदना चाहिए और लेना चाहिए, और ये इवेंटफुल डेज हो जाते हैं कहीं ना कहीं इस तरीके से। बट ये सारी एक भावनाएं हैं, लेकिन जो मेन मेन चीज होती है जिसलिए स्टॉक स्प्लिट या फिर बोनस होता है वो इसलिए कि ताकि स्टॉक का प्राइस अफोर्डेबल बन सके, यानी कि अगर स्टॉक का प्राइस महंगा है तो वो सस्ता हो सके। अब इसका एक एग्जांपल दूं तो एमआरएफ का शेयर, उसने आज तक बोनस या स्टॉक स्प्लिट नहीं दिया, इसी के लिए आज वो सत्तर हजार का शेयर हो गया। अब वो हर किसी को खरीदने के लिए अफोर्डेबल नहीं है, वॉल्यूम्स भी उसमें उतने नहीं आते। अब जिस स्टॉक ने ये अनाउंस करा उस स्टॉक का नाम पहले मैं आपको बता दूं, स्टॉक का नाम है गेल, यानी गैस अथॉरिटी इंडिया लिमिटेड। इस स्टॉक ने बोनस अनाउंस करा था, आप सभी को याद हो तो। एंड कंपनी ने company fixes September seven two thousand twenty two as record date, तो ये कहीं ना कहीं आपको पता ही होगा बोनस के लिए। एंड कंपनी ने जो बोनस अनाउंस करा था वो seventeenth of sorry guys seventeenth को नहीं करा था, ये बोनस अनाउंस कंपनी ने करा था। जब मैं जब भी करा था मैंने वीडियो भी शेयर कर दिया, अभी यहाँ पे नहीं दिख रहा है मेरे पास, बट कोई नहीं, वो पुरानी बात है जब अनाउंस करा करा। लेकिन सिक्स सितंबर से पहले अगर आप खरीदते हो तो आप बोनस के लिए एलिजिबल हो। अब बात करते हैं क्या बोनस से पहले खरीदना चाहिए इस स्टॉक को या फिर नहीं। यहाँ पे एक चीज और आई है सामने कि कहीं ना कहीं company board meeting on seventeen August to consider and fund raising, fund raising भी कहीं ना कहीं कंपनी करने की तैयारी में, तो इस तरीके के भी कुछ बयान आए थे। अभी गेल के बारे में बात करें तो वन थर्टी फोर रुपीस के लेवल्स पे स्टॉक क्लोजिंग देता हुआ दिखा है, लगभग डेढ़ परसेंट ऊपर था। मंडे के सेशन में मार्केट में एक हैवी गिरावट हो सकती है डेफिनेटली, जिसमें ये स्टॉक आपको 130 टू 128 के लेवल्स भी स्क्रीन पे दिखा सकता है। अब अगर ऐसा होता है तो क्या करना चाहिए आपको, इसी के बारे में डिस्कस करते हैं। तो चलिए दोस्तों, पहले मैं गेल को अपनी स्क्रीन पे लेके आ जाता हूं एंड गेल का शेयर मैं अपनी स्क्रीन पे ले आया हूं एनएसई की साइट पे। स्टॉक की अगर फ्राइडे यानी कल के सेशन की बात करें तो 1.1 करोड़ शेयर्स ट्रेड हुए, एवरेज वॉल्यूम भी 1.1 करोड़ शेयर्स के ही हैं एंड लगभग 59,000 करोड़ का मार्केट कैप है कंपनी का एंड मार्केट लीडर है गैस के कारोबार में। और अगर इसका मैं चार्ट देखूँ तो छह महीने कहीं ना कहीं लोअर एंड पे ही खड़ा है, कंटिन्यू लोअर लोज ही लगते हुए जा रहे हैं स्टॉक में। एंड थोड़ा बड़ा चार्ट करूं तो एक साल के बॉटम की बात करें तो वो लगभग जिन स्टॉक्स जिस लेवल पे अभी ट्रेड कर रहा है उन्हीं लेवल्स पे लगभग 130, 125 का राउंड ही इसका बॉटम है। एंड ऊपर में ये स्टॉक उछाल मारता है तो 146 टू 150 तक ऊपर आ जाता है। तो इस प्रकार का इसका लंबा समय का चार्ट देखने को मिल रहा है मुझे। अब आपको क्या करना चाहिए इसी के बारे में बात करते हैं। दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं वो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरी वीडियो आप लोगों तक पहुंचे सबसे पहले। एंड गाइस ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज इसको लाइक कर देना ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। दोस्तों शायद मैंने अभी तक वीडियो में ये नहीं बताया कि बोनस तो अनाउंस हुआ है बट किस रेशियो में हुआ है। तो हर दो शेयर पे आपको एक share as a bonus company pay करने वाली है, यानी कि अगर आपके पास दस शेयर होंगे तो पांच share company as a bonus pay करेगी। किसे पे करेगी? जो भी छह सितंबर से पहले खरीदेगा, यानी सिक्स्थ ऑफ सितंबर से पहले जिसके भी अकाउंट डीमेट अकाउंट में ये शेयर्स होंगे उसे बोनस मिल जाएगा। बोनस के बाद स्टॉक का प्राइस भी उसी रेशो में कम हो जाएगा। तो बोनस से कोई फायदा हुआ क्या? इसका जवाब है नहीं। फिर क्यों होता है वो मैं आपको बता चुका हूं कि स्टॉक का प्राइस कहीं ना कहीं अफोर्डेबल बनाने के लिए, लिक्विडिटी बढ़ाने के लिए, बाकी कोई रीजन नहीं होता है। एंड एक और चीज़ है कहीं ना कहीं बोनस से रिलेटेड जो आपको मैं बता दूं, इससे फाइनेंशियल्स पे बिल्कुल भी इंपैक्ट नहीं पड़ता है। पहले जो फाइनेंशियल थे वही अभी फाइनेंशियल्स रहेंगे। फॉर एग्जाम्पल चाहे आपके पास दो हज़ार का एक नोट हो या दो दो सौ के दस नोट हो, वैल्यू सेम है, फाइनेंशियल कोई चेंज नहीं हुआ, लेकिन नंबर ऑफ क्वांटिटी बढ़ गई। ऐसी number of quantity in shares में बढ़ जाती है, बाकी फाइनेंशियल सेम रहते हैं। अब इस स्टॉक की बात करें तो वन कैन बाय, यानी एक कोई ना कोई अगर खरीदना चाहता है तो खरीद सकता है। लोअर एंड पे या 128, 130 के आसपास अगर मंडे को मिलता है मार्केट की गिरावट में आप ले सकते हैं। 120 का बहुत बड़ा एसएल होगा नीचे की तरफ में आपके लिए। एंड ऊपर में स्टॉक दोबारा इजीली आपको 136, 138, 140 तक के लेवल्स दिखा सकता है। तो ये होगी मेरी वीडियो गेल के स्टॉक को लेकर, होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.